Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो मैं आपके लिए आपके दोस्तों राजनीतिक विज्ञान पॉलिटिकल साइंस का दोस्तों क्वेश्चन पेपर लेके आ चुका हूं आपके क्लास ट्वेल्थ के लिए। और दोस्तों यह क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलने वाला है। तो इसके सभी क्वेश्चनों को दोस्तों बिल्कुल भी स्किप ना करें, सभी क्वेश्चनों को मैं आपके लिए सॉल्व कराऊंगा और दोस्तों नोट भी करते हुए चलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो देखिए दोस्तों पहला जो क्वेश्चन है आपका, नाटो की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों नाटो की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1949। 1949 इसका दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शॉक थेरेपी का परिणाम नहीं है? तो कौन सा कथन है जो शॉक थेरेपी का परिणाम नहीं था? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, समाज कल्याण की पुरानी व्यवस्था नष्ट हो गई थी, ये भी था। उद्योगों को निजी क्षेत्र से बचाया गया। रूसी मुद्रा रूबल के मूल्य में नाटकीय वृद्धि हुई। तो यहाँ पे दोस्तों वृद्धि नहीं हुई थी, कमी हुई थी। तो यही दोस्तों क्या हो जाएगा, सा ऑप्शन क्या हो जाएगा, परिणाम नहीं था। तो सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पे, दक्षेस का प्रथम शिखर सम्मेलन किस देश में हुआ था? तो दक्षेस का प्रथम शिखर सम्मेलन किस शहर में हुआ था, किस देश में हुआ था? जहाँ पे दोस्तों दक्षेस का भी आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए। दक्षेस क्या होती है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। तो यहाँ पे दोस्तों क्या हो जाएगा इसका, किस देश का हो जाएगा? बांग्लादेश। बांग्लादेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय का प्रधान कौन होता है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय का प्रधान महासचिव होता है। तो महासचिव इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद है आपका, भारत पाक विभाजन के समय भारत में कुल रजवाड़ों की संख्या कितनी थी? तो उस समय दोस्तों रजवाड़ों की जो संख्या थी वो 565 थी। तो 565 इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? भारतीय जनसंघ के संस्थापक दोस्तों श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे। श्यामा प्रसाद मुखर्जी इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे दोस्तों, पं, प्रथम पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक सर्वाधिक बल किस पर दिया था? तो प्रथम पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक बल यहाँ पे दोस्तों कृषि पर दिया गया था। तो कृषि इसका क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन आ। इसके बाद जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों इसका सभी को पता होना चाहिए, जय जवान जय किसान का नारा यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। तो लाल बहादुर शास्त्री इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन आ यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में आम चुनाव कब हुए थे?
तो भारत में जो आम चुनाव थे दोस्तों वो यहाँ पे 1952 में हुए थे, तो 1952 इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें दोस्तों 1951 से 1952 तक चुनाव हुए थे, तो यहाँ पे ऑप्शन में 1952 यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों वारसा संधि की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो वारसा संधि की जो स्थापना है वो दोस्तों किस वर्ष में हुई थी? तो इसका दोस्तों 1955 इसका राइट आंसर हो जाएगा, 1955 इसका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे दोस्तों, शीत युद्ध का संबंध किन गुटों से था? शीत युद्ध का संबंध किन गुटों से था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिकी व सोवियत संघ। अमेरिकी संघ और सोवियत संघ, तो दो गुट थे दोस्तों, अमेरिकी संघ और सोवियत संघ। इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा सोवियत संघ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोवियत संघ के विघटन का अंतिम और तात्कालिक कारण क्या था? तो सोवियत संघ के विघटन का अंतिम और तात्कालिक कारण क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सोवियत संघ जनता की इच्छा को पूरा नहीं कर पा रही थी तथा समाजवादी व्यवस्था को लोग नापसंद करने लगे थे और लोग पूंजीवादी व्यवस्था की ओर आकर्षित होने लगे थे। पूंजीवादी व्यवस्था की ओर लो, लोग आकर्षित होने लगे थे। तो ऐसे आप लिख सकते हैं। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दक्षेस का पूरा नाम क्या है? तो अभी मैंने बताया था दोस्तों दक्षेस का पूरा नाम क्या होता है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। दक्षिण एशियाई दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। स्वतंत्रता के समय भारत के समक्ष विकास के कौन-कौन से मॉडल थे? तो स्वतंत्रता के समय भारत के समक्ष दोस्तों यहाँ पे कौन-कौन से मॉडल थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों उदारवादी पूंजी पूंजीवादी मॉडल, उदारवादी पूंजीवादी मॉडल और दोस्तों यहाँ पे Harrod Harrod Domar model, Harrod Domar model और दोस्तों समाजवादी मॉडल, समाजवादी मॉडल। तो यहाँ पे ये तीन मॉडल यहाँ पे हो जाएंगे, जिनमें दो मॉडल मुख्य हैं। कौन-कौन से? उदारवादी पूंजीवादी मॉडल और समाजवादी मॉडल। नेक्स्ट है दोस्तों, सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है? तो सार्क का मुख्यालय नेपाल में है। सार्क का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? काठमांडू नेपाल में है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक थे। तो संयुक्त राष्ट्र संघ के दोस्तों क्या हो जाएगा? पंजाब और बंगाल संस्थापक थे। संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पे दोस्तों इसका रा, राइट आंसर क्या होना चाहिए कमेंट में ज़रूर बताएं, इसका मुझे आइडिया नहीं है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, भारत के विभाजन में क्या हो जाएगा? पंजाब व बंगाल, पंजाब व बंगाल प्रांतों का भी बंटवारा हुआ। तो पंजाब व बंगाल हो जाएगा इसका राइट आंसर। इसके बाद दोस्तों और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके लिए जो आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं, तो इनको भी ज़रूर पढ़कर जाएं। देखिए रिपब्लिक पुस्तक के रचयिता कौन हैं? तो प्लेटो इसका राइट आंसर हो जाएगा। शक्ति के दो रूप कौन कौन से हैं? वास्तविक और संभावित शक्ति। स्वतंत्रता के संबंध में तिलक का नारा क्या था? तो इसका नारा तो आप सभी को पता होना चाहिए, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेकर रहूँगा। जनसंचार के तीन माध्यम कौन हैं? रेडियो है, रेडियो हो जाएगा, और दोस्तों इंटरनेट हो जाएगा, और अखबार हो जाएगा, टीवी हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है जन, ये हो गया। इसके बाद धर्म को अफीम के समान कौन विचारक मानता था? तो कार्ल मार्क्स। क्या हो जाएगा दोस्तों? कार्ल मार्क्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। सीएफसी का पूरा नाम तो सभी को पता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। भारतीय संघ की राजभाषा का दर्जा किस भाषा को दिया गया है? हिंदी भाषा को दिया गया है। हिंदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय किस शहर में है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय दोस्तों हेग में है। हेग इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। धर्मनिरपेक्षता की अवधारणा पर अवधारणा को स्पष्ट कीजिए। राजनीतिक संस्कृति क्या है और समाजवाद के चार गुण भी बताइए। तो इनको आपको दोस्तों तैयार करके जाना है। वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव भी बताइए। इसके बाद दोस्तों भारत के संविधान की कोई चार विशेषताएं, न्यायिक सक्रियता पर आशय बताइए, रंग भेद से आप क्या समझते हैं, और दोस्तों अवसरों की समानता पर संक्षेप में टिप्पणी लिखिए और संघवाद की आलोचना के मुख्य बिंदु लिखिए। भारत में नियोजन के प्रमुख उद्देश्य क्या हैं, और दोस्तों उदारवाद की उदारवाद ये क्या है दोस्तों, क्लियर नहीं दिख रहा है, अवधारणा आपको बतानी है। विधि के शासन से आप क्या समझते हैं, त्रिस्तरीय पंचायती राज ढांचे के तीन स्तर कौन-कौन से हैं ये आपको बताने हैं। भूमि की भूमिपुत्र की अवधारणा क्या है, और दोस्तों यहाँ पे दोस्तों राजनीतिक सरकार के लिए क्या खतरा है, विधान की विश्व की, तो दोस्तों इसका क्लियर मुझे नहीं दिख रहा है। इसके बाद देखिए यहाँ पे, इसके बाद गांधीवाद के मूल तत्व क्या हैं, क्या यह आज भी सार्थक है, ये आपको सिद्ध करना है, या फिर अथवा में ग्लोबल वार्मिंग से आप क्या समझते हैं, ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है, जब दोस्तों टेम्परेचर अधिक हो जाता है, जैसे हम पौधागर प्रभाव भी कहते हैं, इसके कारणों की व्याख्या भी आपको करनी है और पृथ्वी पर पड़ने वाले प्रभाव का विस्तृत वर्णन। राष्ट्रपति के निर्वाचन एवं सामान्य शक्तियों पर टिप्पणी लिखिए और संसद की विधि का निर्माण प्रक्रिया को बताइए। आतंकवाद की समस्या पर लेख लिखिए, या फिर अथवा में दोस्तों भारत पाक संबंधों को संबंधों की विपरीत धुरी की है, धुरी है। भारत पाक संबंधों की विपरीत धुरी है कश्मीर। इसे आप आधार बनाकर दोस्तों लिखें कश्मीर के हालात पाकिस्तान की वजह से कैसे बिगड़े हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपके क्वेश्चन समाप्त होते हैं। I hope दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक कर दें। Thank you for your दोस्तों, ऑल द बेस्ट.